तो Republic day sale चल रही है और यार रेट्स आ चुके हैं फ़ोन के और कन्फ्यूजन इसीलिए भी काफ़ी लोगों को हो चुकी है यार iPhone 13 खरीदें या iPhone 14 खरीदें या ब्रांड न्यू iPhone 15 खरीदें, क्योंकि रेट तो बहुत अच्छा है यार। चैनल पर नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब करना, Instagram, Telegram, WhatsApp को ज्वाइन करना। वीडियो स्टार्ट करते हैं without any further delays. In fact 12 के लिए भी काफ़ी लोग कंफ्यूज हैं क्योंकि 12 फोर्टी थाउजेंड का मिल रहा था। अभी करंटली क्या प्राइस चल रहा है 12 का वो मैंने देखा नहीं है, बट हाँ डेफिनेटली एक सेकंड के अंदर आपको देख के बता देता हूँ अगर 12 भी गेम में है अभी या 12 का गेम बच चुका है, क्योंकि रेट बढ़ चुके हैं iPhone 14 के तो थोड़े से करंटली मैं जो देख पा रहा हूँ। तो iPhone 12 का सबसे पहले रेट देख लेते हैं। तो iPhone 12 का करंट रेट चल रहा है फोर्टी वन ट्रिपल नाइन। देखो अगर आपका बजट रहता है ना कि आपका बजट 40 का ही है, आप बिल्कुल एक्सीड नहीं कर सकते, कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास, तो आप 12 ले सकते हैं। पर वो चौंसठ जी बी है, ज़रूर ध्यान रखना, चौंसठ जी बी थोड़ा आपको दिक्कत दे सकता है। और आफ्टर ऑल कार्ड डिस्काउंट ही thirty nine thousand nine ninety nine का पड़ेगा जो I C I C I credit card है। बट अगर आपके पास है Flipkart axis credit card तो आपको लगभग उतना ही कैशबैक देखने को मिल जाएगा। तो यार iPhone 12 चालीस हज़ार रुपये में कैसी डील है यार? देखो अगर आप करंटली अभी सोचेंगे तो डील उतनी बुरी नहीं है, बट चौंसठ जी बी का अगर आपका काम चल पाए, जो कि मेरे हिसाब से तो नहीं चल पाएगा, और अगर आप थोड़ा सा बजट अपना बढ़ा लेंगे ना, थोड़ा सा ज़रा सा, तो आप अमेज़ोन पे जाएंगे तो अमेज़ोन पे आपको देखने को मिल जाएगा आपका फेवरेट iPhone 13। तो iPhone 13 पे यार देखो वैसे अच्छे प्राइस तो नहीं है iPhone 13 का, विदाउट एनी डाउट मैं आपको बोल सकता हूँ, बट जो करंट प्राइस यहाँ पे देखने को मिल रहा है वो है forty nine thousand nine ninety nine का देखने को मिल रहा था। बट अब ये सिर्फ कुछ कलर्स में अवेलेबल है, जैसे रेड कलर में अवेलेबल है अभी भी इसी रेट में। और 5% अगर आपके पास अमेज़ॉन आई सी आई सी आई का कार्ड है तो लगभग लगभग तीन हज़ार रुपये के आसपास आपको डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। तो फोर्टी सेवन थाउजेंड का आपको देखने को मिल सकता है, ढाई हज़ार रुपये डिस्काउंट है, तो फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड, जो कि एक अच्छा प्राइस है। अगर आप 12 खरीदना चाह रहे हैं उससे तो 13 बहुत बेहतर है, मतलब बहुत बेहतर, ठीक है। तो फोर्टी सेवन थाउजेंड का लगा लेते हैं, हमारा 13 है। बट अब लोगों के दिमाग में कन्फ्यूजन आ जाती है कि भाई 14 ले आ, मतलब 13 ले या 14 ले। देखो 14 का भी करंट प्राइस बता देता हूँ, अभी जो चल रहा है सबसे सस्ता जो कलर यहाँ पे देखने को मिल रहा है वो है यहाँ पे फिफ्टी सेवन ट्रिपल नाइन का है। और ये इस वक्त रेट चल रहा है, जैसे let's say an example यहाँ पे ब्लू कलर का फ़ोन है, मैं अभी आपको दिखाता हूँ एक सेकंड के अंदर ही आपको देखने को मिल जाएगा कि ये है आईफोन आपका 14, इसका प्राइस है फिफ्टी सेवन ट्रिपल नाइन। तो फिफ्टी सेवन ट्रिपल नाइन में आपको जो डिस्काउंट पड़ रहा है वो है ट्वेंटी नाइन हंड्रेड का Flipkart axis credit card का, जो कि मैं आपको हमेशा से कह रहा हूँ यार अभी भी नहीं लिया था ले लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में आगे काम आएगा आपके बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे आपको ये देखने को मिल जा रहा है फिफ्टी फाइव थाउजेंड का, फिफ्टी फाइव थाउजेंड का iPhone 14 देखने को मिल रहा है। और अगर आप यही iPhone 15 पे जाएंगे तो iPhone 15 अभी भी लॉन्च प्राइसिंग पे ही देखने को मिल रहा है, जितने का लॉन्च प्राइस हुआ था कल जो वो था आई सिक्सटी फाइव ट्रिपल नाइन का कुछ कलर्स देखने को मिल रहे हैं, जाकि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कुछ कलर सिक्सटी फाइव ट्रिपल नाइन के अभी भी देखने को मिल रहे हैं। उसमें से मेरा फेवरेट कलर ब्लू है तो ब्लू आप कंसीडर कर सकते हैं और इसका आफ्टर ऑल कार्ड डिस्काउंट सिक्सटी थ्री पड़ रहा है। तो देखो अब हिसाब ये है ट्वेल्व तो मैं आपको रूल आउट करने को बोलूँगा कि थोड़ा सा बजट बढ़ा के अगर आप अगर आप सात आठ हज़ार बजट बढ़ा सकते हैं अपना तो थर्टीन ले लें और दिमाग पे जोर ना डालें। बट जो बंदा इनिशियली थर्टीन लेने आया था तो क्या उसको फोर्टीन लेना चाहिए या सोचना भी चाहिए? देखो थर्टीन मिल रहा है फोर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का अमेजोन पे और फोर्टीन मिल रहा है फिफ्टी फाइव थाउजेंड के आसपास का फ्लिपकार्ट पे। तो यार मेरी अभी डिफरेंस आ रहा है आठ हज़ार रुपये का। तो मेरी रिकमेंडेशन है थर्टीन पे जाओ, कवर लगाओ, क्योंकि थर्टीन फोर्टीन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है नहीं। एक्शन मोड कैमरे का डिफरेंस है जो बहुत ज़्यादा ज़्यादा यूज़ को करते नहीं है। इसके अलावा रिपेयर सस्ता है फोर्टीन का डेफिनेटली, बट आठ हज़ार एक्स्ट्रा पे करना इज़ नॉट वर्थ इट. अगर पाँच हज़ार रुपये से कम डिफरेंस होता तो मैं आपको बोलता फोर्टीन खरीदने के लिए। तो फोर्टीन मेरे दिमाग में इस समय ये है कि आप फोर्टीन ना खरीदिए और अपने आठ हज़ार रुपये बचा लीजिए, या फिर ढाई सौ जी बी का आप कंसिडर कर सकते हैं iPhone 13. अदरवाइज़ अगर आपका बजट है फिफ्टी सेवन थाउजेंड, फिफ्टी सिक्स थाउजेंड का सोच रहे हैं दिमाग में, तो भाई छः हज़ार एक्स्ट्रा लगा के ना ये फ़ोन लेना आपको बेहतर रहेगा। क्यों? डायनेमिक आइलैंड देखने को इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाली है। इसके अलावा आपको मिलने वाला है एक फोर्टी एट मेगा पिक्सल का सुपर 14 प्रो वाला सेटअप, टाइप सी यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। ओवरऑल फ़ोन फ्रॉस्टेड बैक है, डिफरेंट मतलब अच्छा फील है, कंफर्टेबल टू होल्ड है और आपको फील होता है यार ये 14 होल्ड कर रहा हूँ और 15 होल्ड कर रहा हूँ, लिटरली आपको फील होता है कि यार 15 is more comfortable, more better. Overall एक काफ़ी ज़्यादा अच्छा फ़ोन है, आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है, डिफरेंसेस भी हैं। तो यार इस सेल में हुआ क्या, एक्चुअली यही हुआ है और ये पिछले साल भी हुआ था कि क्या करा गया था कि 13 का प्राइस 14 के साथ डिफरेंस कम कर दिया गया था ताकि लोग 14 ज़्यादा खरीदें। तो अभी भी यही हुआ है, 14 का 15 के साथ डिफरेंस कर दिया काफ़ी कम और सात आठ हज़ार रुपये, सात हज़ार रुपये जो एक्स्ट्रा पे कर रहे हो ना वो वर्थ इट है लिटरली 15 के अंदर। बट अगर आपका बजट स्ट्रिक्ट पचास हज़ार के आसपास है तो iPhone 13 is not a bad deal. और मेरे हिसाब से, मेरे हिसाब से अगर मैं ध्यान से सोचूं तो इस सेल में या तो 13 लेने में फ़ायदा है या फिर 15 में फ़ायदा है। अदरवाइज़ मेरी रिकमेंडेशन यही रहेगी अगर आपका बजट है तो 15 खरीदिए, अदरवाइज 13 खरीदिए बिना सोचे समझे। 12 से बजट आप ऊपर कर सकते हैं, प्लीज़ कर लीजिए क्योंकि बेहतर फ़ोन है, ओवरऑल कैमरा बेहतर है, ओवरऑल प्रोसेसर बेहतर है, स्टोरेज ज़्यादा मिल रही है। और 14 से मैं बोलूँगा बजट कट कर लीजिए, अगर आप बढ़ा नहीं सकते हैं स्पेसिफिकली तो 13 कंसीडर कर सकते हैं। तो आइदर 13 और आइदर 15 मेरे हिसाब से इस सेल में बेस्ट रहने वाला है। यही था आज की वीडियो में, कोई क्वेश्चन हो कमेंट डाउन बिलो और प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।